तो दोस्तों हम आ चुके हैं एक और नए फ्रेश वीडियो के साथ आप सभी के सामने। एंड दोस्तों आज के इस वाले वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कुछ इस तरीके का PHOTO EDITING आप कैसे कर सकते हैं, वो भी लाइटरूम और स्नैपसीड का यूज़ करते हुए। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, तो चलिए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट। अब दोस्तों आपको क्या करना है कि अपना फ़ोटो जो है ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको इस फोटो को ओपन करना है स्नैपसीड के अंदर। थोड़ा सा काम जो है मैं स्नैपसीड के अंदर करने वाला हूँ। उसके बाद लाइटरूम के अंदर चलेंगे और कलर ग्रेडिंग करने वाले हैं कि हम जो अभी आपको ब्लू टोन दिखाए वो कैसे हम एडिट किए थे। तो ये जो फोटो है मैंने स्नैपसीड के अंदर ओपन कर लिया है। अब आपको क्या करना है, थोड़ा सा अपने बैकग्राउंड को ब्लर करना है। उसके लिए टूल्स पे जाना है। टूल्स पे जाने के बाद नीचे आप जैसे ही जाइएगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा लेंस ब्लर का, उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लेंस ब्लर पे, आ, ब्लर वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरीके का राउंड आएगा। तो आपको कहीं पे भी मतलब अपने बॉडी के किसी पार्ट्स पे ऐसे ले जाना है और छोटा कर लेना है। छोटा करने के बाद इस तरीके से अपने फिंगर से ऊपर की तरफ जा करके और इसके जो, अ, ब्लर स्ट्रेंथ को थोड़ा सा आपको, अ, यहाँ से कम कर लेना है और जो लास्ट वाला ऑप्शन है इसको पूरा कम कर लेना है और यहाँ से राइट करना है। राइट करने के बाद दोस्तों आपको ऊपर एरो वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे व्यू एडिट्स पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप व्यू एडिट्स पे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पे एरो पे क्लिक करना है, फिर ब्रश पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, अपने बैकग्राउंड पे अप्लाई करना है। तो यहाँ पे ज़्यादा आपको ब्लर नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा आपको ब्लर कर लेना है ताकि जो आपका फ़ोटो थोड़ा सा, आ, पिक्सल, आ, जो है मतलब बेकार सा दिख रहा था वो यहाँ पे ब्लर हो जाएगा, तो थोड़ा सा अच्छा दिखेगा। तो इस तरीके से आप अप्लाई कर लेना अपने बैकग्राउंड पे, ठीक है। तो ऐसे आपको अप्लाई कर लेना और बढ़िया से ब्लर आप करना चाहते हैं तो आप मेरे दूसरे वीडियो को देख सकते हैं जिसमें मैं तरीका बताया हूँ जिससे आप अपने बैकग्राउंड को काफ़ी प्रोफेशनल तरीका से ब्लर कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो ऐसे आपको क्या करना है कि अपने बैकग्राउंड को ब्लर करना है। उसके बाद यहाँ से आपको अगर आपके बॉडी पे ब्लर हो जा रहा है तो यहाँ जीरो करके कर लेना है। उसके बाद राइट करना है। राइट करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक आना है। उसके बाद फिर से आपको जाना है टूल्स पे। टूल्स पे जाने के बाद नीचे आप जैसे ही जाइएगा तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको देखने, दिखने को मिलेगा ब्लैक एंड वाइट पे। उसके बाद डार्क वाले ऑप्शन पे जाना है और नीचे इस बार स्लाइडर पे जाना है और यहाँ से कंट्रास्ट को थोड़ा कम कर लेना है। जैसे आप कंट्रास्ट को कम कीजिएगा तो यहाँ पे आपका फ़ोटो थोड़ा सा, आ, फीका टाइप का दिखेगा और यहाँ से आपको कंट्रास्ट रखना है, ब्राइटनेस भी थोड़ा सा आपको और यहाँ से बढ़ा लेना है ताकि आपका फ़ोटो हल्का सा वाइट दिखे। उसके बाद यहाँ पे आपको राइट करना है, ठीक है। राइट करने के बाद दोस्तों आपको फिर से जाना है एरो पे और यहाँ पे व्यू एडिट्स पे जाना है। उसके बाद ब्लैक एंड वाइट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ब्रश वाले आइकन पे क्लिक करके और यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे आपको टैप कर देना है। देन उसके बाद फोटो को आपको जूम करना है। जूम करने के बाद अपने यहाँ से ज़ीरो कर लेना है पूरा। उसके बाद अपने बॉडी से इस तरीक़ा से इरेज कर देना है। जो डार्क वाला, आ, इफेक्ट है ये अपने पूरे बॉडी से इरेज करना है, बाकी अपने कपड़ा वपड़ा से इरेज इसको मत कीजिएगा। तो ऐसे आपको इरेज करना है। तो चलिए मैं इसको थोड़ा सा जल्दी जल्दी से इरेज कर ले रहा हूँ क्योंकि, आ, आ, ज़्यादा टाइम होगा, ज़्यादा लंबा जो है हमारा वीडियो हो जाएगा। तो यहाँ से हम क्या कर रहे हैं कि फटाफट से इरेज कर रहे हैं। आप इसको बहुत आराम से कीजिएगा, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने इरेज कर लिया। उसके बाद यहाँ से हमें राइट करना है। राइट करने के बाद फिर से आपको यहाँ से बैक आ जाना है, ऊपर जो एरो दिख रहा है। उसके बाद फिर से टूल्स पे जाना है।
और यहाँ पे टूल्स पे जाने के बाद ऊपर आपको एक ऑप्शन दिखेगा वाइट बैलेंस का, उस पर क्लिक करना है और इसके टेम्परेचर को आपको कम कर लेना है इस तरीका से। तो देखिए यहाँ पे ब्लू टोन आएगा और यहाँ पे आपको क्या करना है, एक काम और करना है कि अपने फिंगर से ऊपर की तरफ जाना है और टिंट को थोड़ा सा आप यहाँ से कम कर लीजिएगा। तो यहाँ पे एक बार टाइप का कलर जो है मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ से आपको राइट करना है। राइट करने के बाद सेम वही प्रोसेस करना है जो आपने अभी अभी अप्लाई करी थी। तो यहाँ पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको जाना है यहाँ पे ब्रश पे। आप फिर से आपको इस वाले ऑप्शन पे टैप करके और आपको क्या करना है, इस तरीक़ा से जूम करना है। जूम करने के बाद आपको पूरे बॉडी से इस तरीक़ा से इरेज कर लेना है। और इसमें क्या करना है, जैसे आपने यूज़ जैसे आपने पहले किया था ना, सेम टू सेम वैसे ही आपको पूरा इरेज कर लेना है। तो यहाँ पे भी मैं वीडियो को थोड़ा सा फास्ट और कट करूँगा ताकि वीडियो ज़्यादा लंबी यहाँ पे ना हो। तो वीडियो को मैंने थोड़ा सा फास्ट किया है और ऐसे ही आपको इरेज कर लेना है, मैंने कर लिया। उसके बाद यहाँ से आपको राइट करना है। अब दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, अब यहाँ पे सिलेक्टिव टूल का यूज़ करना है जिससे कि आपका फेस वगैरह जो है थोड़ा सा गोरा दिखे। तो यहाँ पे टूल्स पे जाना है, सिंपली से नीचे जो टूल्स का एक ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सिलेक्टिव टूल पे क्लिक कर देना है। सिलेक्टिव टूल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है कि इस तरीक़ा से अपने फेस को सिलेक्ट करना है और थोड़ा सा यहाँ से ब्राइटनेस को आपको बढ़ा लेना है। उसके बाद आप यहाँ पे कंट्रास्ट ये जो है ना सैचुरेशन, इसको थोड़ा सा आपको हल्का सा कम कर लेना है, बढ़ाना नहीं है। उसके बाद सेम यही प्रोसेस आपको अपने पैर के पास भी कर लेना है, ठीक है। आप अपने हिसाब से आप कर लेना। तो यहाँ से आपको ब्राइटनेस क्या करना है कि इस तरीके से आपको बढ़ा लेना है। इससे क्या होगा कि आपका फेस जो है थोड़ा सा गोरा दिखेगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने कर लिया। उसके बाद इस फोटो को हम भेजेंगे लाइटरूम के अंदर, क्योंकि अब जो हम कलर ग्रेडिंग करने वाले हैं वो लाइटरूम के अंदर करेंगे और वहाँ पे कंट्रास्ट वगैरह ऐड करेंगे, जिससे मेरा फोटो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया दिखेगा। तो सिंपली से लाइटरूम के अंदर हम यहाँ पे भेज लेंगे अपने फ़ोटो को। तो मेरा फ़ोटो जो है यहाँ पे लाइटरूम के अंदर चला गया है। अब यहाँ पे हम ओपन करेंगे तो ये लाइटरूम के अंदर हम हमने ओपन कर लिया और वीडियो को मैंने कट किया था, ठीक है। तो आपको सिंपली से क्या करना है, यहाँ पे टूल्स कलर्स पे जाना है, मिक्स टूल पे जाना है और यहाँ से आपको क्या करना है, कलर अपना सिलेक्ट कर लेना है जो आपको कलर चाहिए, ठीक है, इस तरीके से। और यहाँ से इसके सैचुरेशन को आपको बढ़ा लेना है जिससे आपका जो है पूरा डार्क ब्लू दिखेगा। तो यहाँ से आप अपने हिसाब से कलर एडजस्ट कर सकते हैं, जो भी आपको कलर पसंद हो, इस तरीके से आपको कर लेना है। उसके बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए मैंने कर लिया और थोड़ा सा यहाँ से हम ब्राइटनेस को भी बढ़ा लेंगे नीचे लुमिनेंस को, और ये ये वाला भी कलर को हम थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट कर ले रहे हैं। तो आप अपने हिसाब से कर लेना। बाकी जो ये फेस के लिए है तो यहाँ से आप चाहें तो गोरा भी कर सकते हैं और अपने फेस पे ऑरेंज वाला इफेक्ट भी यहाँ से दे सकते हैं सिंपली से। उसके बाद अब आपको यहाँ पे रेड वाले ऑप्शन को थोड़ा सा आपको बढ़ा लेना है, तो ऐसे मैंने किया था। उसके बाद यहाँ पे आपको आ, क्या कर लेना है, डन कर लेना है। बाकी ये जो आ, इसमें तो कोई मतलब ऐसा कलर है नहीं, डन करना है। डन करने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इस तरीक़ा से अपने हिसाब से आप एडजस्ट कर लीजिएगा, ठीक है।
और मैंने जो करी थी वो मैं दिखा रहा हूँ। ग्रेडिंग पे जाना है और सबसे लास्ट वाला जो ऑप्शन है ना, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से कलर ग्रेड होगा आपका फ़ोटो। तो यहाँ पे देख लीजिए, जो भी आपको कलर चाहिए अपने फेस पे, हल्का रेड चाहिए तो आप यहाँ से रेड वाला भी इफेक्ट दे सकते हैं और हल्का येलो चाहिए तो येलो वाला इफेक्ट दे सकते हैं और डन कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे जाना है लाइट पे, उसके बाद यहाँ से कंट्रास्ट को थोड़ा सा आपको बढ़ाना है जिससे आपका फ़ोटो और ज़्यादा चम चमकीला दिखेगा। उसके बाद आपको नीचे की तरफ जाना है और शैडो को थोड़ा सा आपको बढ़ा लेना है। देन उसके बाद नीचे एक ब्लैक्स का ऑप्शन आएगा, इसको थोड़ा कम कर लेना है। तो देखिए आपका फ़ोटो काफ़ी अच्छा बन चुका है। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे जाना है इधर के साइड में और यहाँ पे इफेक्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से थोड़ा सा क्लैरिटी को आपको बढ़ा लेना है, जिससे कि आपके फ़ोटो में हल्का डार्क टोन भी आ जाएगा और आपका फ़ोटो क्लियर भी दिखेगा। देन उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, मेरा फ़ोटो काफ़ी अच्छा बन चुका है और यहाँ पे थोड़ा सा और मैं कलर ग्रेड करने वाला हूँ, वो लाइट वाले ऑप्शन पे हम जाएंगे, ठीक है। उसके बाद ऊपर कर्व वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। ये जो है मेरा मेन टूल होता है और इसको बड़े आराम से चलाइएगा बहुत हिसाब से, ठीक है। नहीं तो इसमें थोड़ा सा भी आप मिस्टेक करते हो तो आपका फ़ोटो काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाएगा। तो अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लेना अगर ज़रूरत हो तो, नहीं हो तो आप नहीं कर, इसका यूज़ मत करना, ठीक है। इतना आपको कर लेना है। तो मुझे ब्लू टोन चाहिए, मैंने कर लिया। तो देखिए मेरा फ़ोटो काफ़ी अच्छा बन चुका है और इस फोटो को अब हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे सेव करने वाले हैं। तो सिंपली से सेव वाले ऑप्शन पे जा करके यहाँ पे अपने फ़ोटो को हम सेव कर देंगे। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी, अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा। और यहाँ पे मैं आफ्टर और बिफोर दिखा दे रहा हूँ कि स्नैपसीड में मैंने जो एडिट किया था, यहाँ पे देखिए ये था और इसको मैंने लाइटरूम में इस तरीक़ा से कलर ग्रेड किया। तो आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंट आपको देखने को मिल रहा है, जो कि लाइटरूम से मैंने इस फोटो में कलर ग्रेड किया।